फिलहाल सबसे बड़ी बात है कि आ, मैटर तो चला गया है, जो संबंधित लोग हैं उन्होंने इस मैटर को जो है आ, सुप्रीम कोर्ट में लेकर के केस खड़ा कर दिया है वहां पर। और ये जो है इससे संबंधित जो भी है संबंधित लोगों को जो है पहली बार जब इस पर सुनवाई होती है तो नोटिस इशू होता है और उनका भी पक्ष जानने के लिए उनको बुलाया जाता है। तो अब हमारे सामने तो सबसे बड़ी जो अभी हमारा पक्ष रखने के लिए हमें जब वहां पर जाना पड़ेगा तो सबसे बड़ा बात हम लोगों को इस चीज का ध्यान रखना है कि हम वहां पर एडवोकेट जो अपना लेकर के वहां पर अपनी बातों को रखना है जिसमें हमारा पक्ष होगा, और जिस तरह की बहस हम लोगों ने हाई कोर्ट में करवाया था अब उससे भी बढ़ के अच्छे एडवोकेट के माध्यम से वहां अपनी बातों को रखना पड़ेगा। और हम इसमें इसके अलावा हमारे मुद्दे को क्या-क्या इसमें और चीज़ों को हम देखते हैं या फिर हम क्या इसमें इंट्रोड्यूस कराएंगे, इस पर भी लगातार हमारी मीटिंग हो रही थी, बातचीत भी हो रहे थे। और हमें लगा कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट तक का मैटर है तो ये पब्लिक प्लेटफॉर्म के माध्यम से या ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जुड़ने की आवश्यकता अभी हम लोग को पड़ेगी, और इसीलिए ही ये लाइव सेशन ज़्यादा से ज़्यादा जो सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं वहां तक पहुंचे। और एटलीस्ट कम से कम ये चीज़ तो हम लोग चाहते हैं कि चीज़ें क्या हैं अभी और आगे की क्या चुनौतियां हैं, और सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को इस पर जो है ना क्या आ, जो है किस तरीके से एकजुटता दिखाने की आवश्यकता है, उस पर विशेष बातचीत करने के लिए आज का हमारा जो है ना ये लाइव सेशन है। तो मैं मेरा सबसे अपील होगा जितने भी सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं फिलहाल झारखंड के अंदर, जितने भी आप लोग देख पा रहे हैं मुझे झारखंड अभ्यर्थी और सीटेट को लेकर के हम लोग लगातार डेढ़ दो साल जो फाइट कर रहे थे, जो डायरेक्टली जुड़े हुए उनको तो जब ज्यादातर लोगों का आइडिया है ही, और यहाँ तक पहुंचाने में, यहाँ तक हासिल करने में आप जितने भी साथी हमारे साथ जुड़े हुए थे उन्होंने भरपूर जो है ना शुरू से लेकर के हम लोगों ने एकजुटता दिखाई, और उसी की बदौलत जो है ना हम लोग यहाँ तक पहुंचे कि हम लोग फाइनली जो है ना अपने केस को वहां पर हाईकोर्ट में जीते। और बहुत सारे अभ्यर्थी जो डायरेक्टली नहीं भी जुड़े होंगे या देखते होंगे यूट्यूब के माध्यम से, बाकी माध्यमों से, जो हमारा लगातार संघर्ष डेढ़ दो साल का रहा, उसके माध्यम से हम लोगों ने सहायक आचार्य में सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को कम से कम उनको इसमें शामिल होने का मौका अवसर मिला। ना सिर्फ सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी बल्कि जो सहायक अध्यापक हैं, जो सीटेट उत्तीर्ण हैं, उनको भी इसमें शामिल होने का मौका मिला। तो आ, उन सभी लोगों को जिनको मौका नहीं मिल पा रहा था और हम लोगों ने यहाँ तक केस को फाइल करके हाईकोर्ट के माध्यम से हम लोगों ने जीता। अभी हमारे सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है वो सुप्रीम कोर्ट का, वहां भी निश्चित रूप से हम लोग विजयी होंगे। लेकिन साथियों इस चीज को आपको ध्यान रखना है कि सुप्रीम कोर्ट में थोड़ी थोड़ी चीजों पर बहुत कुछ हो जाता है, तो हम वहां पर कोई भी रिस्क नहीं ले सकते हैं। इसलिए हमें बेहतर से बेहतर एडवोकेट के माध्यम से अपनी बातों को, अपना पक्ष को मजबूती के साथ वहां रखना पड़ेगा। और इसमें आपको भी पता है कि सुप्रीम कोर्ट में अगर हम लोग जाते हैं तो किन किन चीजों की हमें जो है ना किन किन रिसोर्सेज की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस चीजों को लेकर के आप सभी लोगों को हमारे साथ जो है ना ज्यादा से ज्यादा लोग आप इस चीजों को लोगों तक पहुंचाइए और सुप्रीम कोर्ट में जितने भी सीटेट उत्तीर्ण के अभ्यर्थी हैं आप लोग को एकजुटता दिखा करके आगे बढ़ने की जो है ना आगे बढ़नी पड़ेगी। हम लोग लगातार टच में है एडवोकेट के माध्यम से, वहां पर जो भी हो सकती है हम लोग बातें रख रहे हैं, कर रहे हैं। और जब से ये चीज़ें हुई हैं, ना सिर्फ यहाँ बल्कि जब से लगा कि सुप्रीम कोर्ट में बातें पहुँच सकती हैं, तब से हम लोगों ने वहाँ पर अपना जो भी हो सकता है हम लोग लगातार टच में हैं और चीज़ों को वहाँ पर जानकारी इकट्ठा करने का काम लगातार करते हुए आ रहे हैं। और भी जो भी इससे संबंधित होगी, चूंकि निश्चित रूप से आ, मैं भी प्रबल मेरी इच्छा है और शुरू से मैंने कहा है कि झारखंड में ही नौकरी करने की बहुत इच्छा है, अपना क्षेत्र में नौकरी करने का एक अलग ही मजा होता है। तो मैं आज भी इस चीज़ पर मैं जो है ना मैं बहुत ज़्यादा मतलब इच्छा रखता हूँ कि झारखंड में नौकरी करने का मौका अवसर मिले, है ना।
सूरज सर सूरज सर तो तो हमें अच्छे एडवोकेट के लिए तो पैसे की भी अच्छी जरूरत होगी ना, पैसे की तो जरूरत लगेगी। तो इसलिए हम यही कहना चाहेंगे कि आ, मतलब आप लोग जो मैंने वीडियो बनाई है उसको जरूर देखिएगा और सूरज सर का अकाउंट मैंने दिया है उसमें आप लोग पेमेंट कर दें, क्योंकि देखिए ज़्यादा टाइम नहीं है। इन्होंने कहा है 18, 19, 20 तारीख तक में पैसा मतलब हम लोग कैलकुलेट करके अच्छा सा वकील करेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं है, नहीं तो फिर समय बीत जाएगा तो फिर बाद में कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। और देखिए ये लाइव स्ट्रीमिंग करने का मेरा एक ही मकसद है कि मैं सूरज सर को इसलिए लाइव लाया हूँ ताकि आप लोग नहीं सोचो कि सूरज सर चले गए हैं तो बहुत दूर चले गए, नहीं, वो बहुत सामने है और आपके साथ खड़े हैं अभी भी दूर जाके। आप लोग जितने भी सीटेट पास अभ्यर्थी हैं बता दे रहे हैं लास्ट टाइम है, लास्ट का मौका नहीं चूकिए। देखिए जे टेट पास वाला समझ रहे हो, वो लोग बार बार हार रहा है, हार रहा है, समझ रहा है, फिर हाई कोर्ट में भी हार रहा है, फिर भी वो लोग सुप्रीम कोर्ट क्यों गया, सोच रहा है कि लास्ट टाइम में शायद जीत जाए, वो कि आशा है उन लोगों का मन में, बाकी बात कुछ नहीं है। तो हम लोगों को भी लास्ट टाइम पे अपना जो मौका है इसको चूकना नहीं है, ठीक है। बस यही हम लोगों का मकसद है और लास्ट टाइम में कुछ भी हो सकता है, इस बात को ध्यान दे, इसलिए सभी का सपोर्ट करना जरूरी है। सभी कोई पेमेंट कर देंगे जो मैंने कहा है। और यहाँ देखिए इस वीडियो के नीचे एक लिंक है टेलीग्राम का, उस टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइएगा, रात में मीटिंग होता है उसमें भी जुड़िएगा, ठीक है। तो सर और और कुछ कहिए।
आ, हाँ, जैसे जैसे कि जितने भी साथी जुड़े हुए हैं, है ना, हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है, है ना, बाकी यूट्यूब चैनल के माध्यम में हरी, हरी जी हैं और भी हैं, और हाँ, हमारा भी यूट्यूब चैनल है, आप सूरज मंडल ऑफिशियल सर्च करेंगे और टेलीग्राम में भी आप सर्च करेंगे तो वो आपको मिल जाएगा।
हाँ।
उसके अलावा आप नंबर पे भी मैसेज कर दीजिएगा तो भी जो है ना आपको लिंक भेज दिया जाएगा, ठीक है। मेरा जो नंबर है उस पर आप मैसेज भी कर सकते हैं और हरी जी को भी मैसेज कर सकते हैं, वो भी आपको लिंक फॉरवर्ड कर देंगे। और इसी व्हाट्सअप जो हरी जी ने वीडियो बनाया अभी लाइव सेशन में, इन्हीं में वो लिंक जो होता है डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दोनों में वो सर्कुलेट कर देंगे आपको, जिसके माध्यम से आप डायरेक्टली ग्रुप में जुड़ जाइएगा। और किसी भी प्रकार की जो जानकारी होती है, लगातार मीटिंगें होती हैं, कल भी दो तीन दिनों से लगातार मीटिंग भी हो रही है, ग्रुप में भी मैसेज फॉरवर्ड किया जा रहा है और व्यापक तरीके से जो भी होता है सर्वसम्मति से और सारे लोगों के मार्गदर्शन के माध्यम से ही विचार विमर्श करके जो फैसला लिया जाता है हमारा, हमेशा से हमारा ऐसा ही रहा है। हम लोगों ने सारी चीज़ों को सब कुछ लोगों को अवगत करवा के ही सबके सार्वजनिक डिसीजन के माध्यम से हम लोगों ने फैसला लिया है। और कल और परसों लगातार दो दिन मीटिंग होने के बाद ही इस पर लोग, लोगों ने सहमति दी है कि हमें निश्चित रूप से आगे बढ़ने की आवश्यकता है और हम लोग टच में ही थे। लेकिन मेरा रिक्वेस्ट सभी लोगों से फिलहाल रहेगा कि अब आप सभी सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो भी जुड़े हुए हैं, आप लोगों को इस पे आगे आने की आवश्यकता है।
कोई भी कुछ भी बोलता है उस पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है? आपको पता होगा कि अकेले चले थे, ठीक है?
हाँ।
कहाँ से कहाँ तक हम लोग पहुँचे और उसका एक ही काम था कि नेगेटिव चीजों को ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है?
हम्म।
जब हौसला का कमी था या कहीं भी कुछ भी नहीं दिख रहा था, रास्ता नहीं दिख रहा था, सब कोई कहता था कि कुछ नहीं होगा, असंभव, हर कोई बोलता था, ठीक है?
हम्म।
तो उन सारे लोगों को जवाब उस दिन मिल गया जिस दिन जजमेंट आया, ठीक है? मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ बहुत ज्यादा, है ना, आज भी नहीं कहूंगा। और मेरा पर, किस, जो है ना, सभी लोगों से यही आग्रह है कि व्यक्तिगत चीजों में बहुत ज्यादा नहीं उलझना है। अपियरिंग वाले में इसमें सहयोग करें, अपियरिंग वालों को मौका मिल जाएगा, क्योंकि डेट ऑलरेडी एक्सटेंड हो चुका है और
हाँ। और रिजल्ट तो सत्रह तारीख तक में आ ही जाएगा।
सत्रह तारीख तक आ जा रहा है और पोर्टल फिर से ओपन होगी, फॉर्म फिर से भराने का है ही, क्योंकि चीजें चेंज हो गई है, नया नियमावली बन चुकी है। तो ऐसी परिस्थिति में ओएसएस अभ्यर्थी भी इसमें सहयोग करें, जो जिनको किसी प्रकार किसी कारण से वंचित हो रहे थे, और वो भी सहयोग करें ताकि आगे, मतलब देखिए सबसे बड़ी बात है कि हम लोग सीटेट जितने भी अभ्यर्थी हैं उसको लेकर के चले थे, ठीक है, और सभी के एकजुटता के कारण यहाँ तक पहुंचे हैं। तो आप लोग जितने भी लोग हैं इस पे आप लोग एक ही चीज आपको ध्यान देना है, खास करके अगर आप अपियरिंग के कैंडिडेट हैं तो आप इस चीज को थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट रहेगा मेरा कि आप लोग भी इसमें बढ़ चढ़कर सहयोग करें, क्योंकि आप भी इसमें शामिल होने जा रहे हैं, क्योंकि फॉर्म फिर से भराया जाने वाली है। और ऐसा भी मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों ने फॉर्म भरा भी होगा, ठीक है, तो कोई बात नहीं है। और इस महीने तो परीक्षा नहीं हो रही है, रिजल्ट अगर आपको उससे पहले आ जा रहा है, जो कि लग रहा है ऐसी परिस्थिति में आ ही जाना है, तो आप लोग इसमें शामिल हो रहे हैं।
सत्रह से बीस तारीख में आ जाएगा रिजल्ट।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देखिए मार्च से पहले अभी तक संबंधित जो है ना कोई भी क्लैरिटी नहीं मिल रही है, और मुझे उम्मीद है कि ये वैकेंसी थोड़ा सा फरवरी में तो थोड़ा सा आ, अभी तक आया नहीं है कुछ इस प्रकार का, है ना, तो सूचना तो नहीं प्राप्त हुई है, लेकिन हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि इस वैकेंसी को जल्दी ही अगले एक दो महीने में कंप्लीट करवाया जाएगा।
कल कर देंगे, हाँ ठीक है, कल भी कीजिए, लेकिन अभी जल्दी कीजिए, ठीक है भाई। शमशेर आलम, हाँ शमशेर आलम जी सपोर्ट करो, ठीक है।
हम
शमशेर आलम को तो हम बहुत अच्छा से पहचानते हैं,
ठीक है।
ठीक है। बाकी बात सबको सपोर्ट करना है भाई लोग, क्योंकि देखो भाई सिंपल सा बात हम बता दे रहे हैं, ये जो मौका आया है ना, अगर किसी भी थोड़ा सा भी मिस्टेक करोगे और तुमको निकाल दिया तो फिर पता नहीं कब बहाली आएगा। ये बहाली समझ रहे हो कितना दिन बाद आया, फिर पता नहीं कब आएगा। तो अगर तुमको वेट करना है तो फिर करना, क्योंकि देखो बाहर में बहुत सारा बहाली आता है, बिहार में भी आया है, लेकिन हम लोग को बिहार जाने का मन नहीं करता है भाई लोग। सिंपल सा बात है। ये सर भी गए हैं तो मजबूरी में गए हैं, पता है, ये तो झारखंड में ही करना चाहते थे, समझ रहे हैं। तो वही बात है दोस्तों, अपना जहाँ रहोगे ना वहाँ माँ बाप सब कोई रहेगा, तो वो एक अलग ही फीलिंग आती है, घर भी देख सकते हो, सिंपल सा बात है, ठीक।
आप बस समझिए इस चीज़ को, तरीके भी चेंज होंगे और हम लोग को थोड़ा सा तरीके से कामों को इम्प्लीमेंट करना है। और इतना ही कहेंगे कि आप सभी लोग इस पर कम से कम जागरूक रहिए और लोगों को जागरूक करने का काम करें।
हाँ।
तो इसके लिए तो सबसे पहले मैंने सुना कि आपने शुरू से ही जो है ना मतलब स्टार्टिंग में ही मतलब बहुत ज़्यादा इस पर सक्रिय रूप से भूमिका निभाते हुए आए हुए हैं। तो सबसे पहले तो आपको भी बहुत धन्यवाद, है ना?
हाँ।
क्योंकि आपका अगर आप स्टार्टिंग किए हैं, क्योंकि जो व्यक्ति स्टार्ट करता है ना उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, दिक्कत बहुत रहती हैं। हम हम लोगों ने भी बहुत झेला है अतीत, तो आप समझ सकते हैं।
मैंने देखा मैंने देखा है।
हाँ, ठीक है। तो आप भी इस
देखिए और देखिए सिंपल सा बात मैं कर रहा था अपने लिए, ऐसा नहीं कि मैं अपने लिए कर रहा था और आप भी किए तो अपने लिए पूरे झारखंड के लिए, सिंपल सा बात है। तो अपने हक के लिए नहीं लड़ोगे तो कैसे जीतोगे भाई, सिंपल सा बात है। आज सोनी जो जीती सुप्रीम कोर्ट में तो अपने हक के लिए लड़के ना जीती हाई कोर्ट में, तो वही है।
चलिए।
ठीक है।
निश्चित रूप से, है ना? सभी लोग बस इस तरीके से जितने भी अभ्यर्थी हैं सीटेट वाले, आप लोग आपस में जो है ना आ, बस इतना ही कहूंगा कि यूनिटी जो होता है ना उसको भ्रम में मत फैलिए। कोई ऐसा हो सकता है कोई सर्कुलेट इधर से इधर कुछ इधर का मैसेज आ जाए, कुछ कुछ आपको इधर का बात उधर किया जाए, अभी बहुत सारी चीजें ऐसे होंगी भी, हो भी सकती है।
हाँ।
उन मैसेज पर बिल्कुल आप ध्यान नहीं देना है।
हाँ हाँ।
आप हमें जो मिशन है हमारा उस पर काम करना है और जिस दिन आप उस फेथ के साथ आगे बढ़ेंगे, भरोसा पैसेंस के साथ ना, अंतिम जिस तरीके से हाईकोर्ट में हमारा सब कुछ क्लियर हुआ, बहुत सारी वहां भी दिक्कतें हुई, बहुत सारे के बात इधर से उधर होती रहती थी और तब तब भी हम लोग विचलित नहीं हुए, सारी चीजों को क्लियर हुआ फाइनली। जब जिस दिन जजमेंट आया उस दिन सबके मतलब जो है ना सबको समझ में आ गया कि क्या सही था क्या गलत था, ठीक है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट वाला मैटर में भी अब आप लोगों से बस इतना ही कहूंगा कि बहुत सारी चीजें इधर उधर की बातों पर ध्यान नहीं दे करके आप लोग स्टिक रहिए, भरोसा रखिए और वहां पर भी निश्चित रूप से हम लोग जो है ना बेहतर तरीके से वहां पर अपनी चीजों को वहां पर करेंगे। और आगे भी हमारा जो है यहाँ पर जो था क्षेत्रीय मतलब मुद्दे, मान लीजिए आपको पता चल गया आपकी क्षेत्रीय भाषा वाला समस्या कुछ कुछ वो बता रहे थे कुछ मीडिया के माध्यम से, तो इन चीजों पर बहस ऑलरेडी हो चुकी है। बस बात बस इतना है कि हम अपना पक्ष रखने के लिए कोई एडवोकेट वहां पर अच्छे से अच्छे माध्यम से वहां पर रख पाए और वहां पर भी उन चीजों को फिर हम लोग वहां पर बात रखेंगे तो फिर ऑटोमेटिक सी बात है कि ये मुद्दे फिर बहुत ज्यादा वहां पर नहीं चल पाएंगे और हम लोग भी आगे जो हाईकोर्ट के माध्यम से जीत हासिल हुआ है वो सुप्रीम कोर्ट में भी बरकरार रहेगा और ऐसा ही होगा। ऐसे इसमें बस आप लोग से रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग इस तरह का आ, कोई भी बात आता है या फिर इस तरह की बातें ना उस पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दे करके बस इस पे आगे बढ़िए और सहयोग है वो बस ये चीज को थोड़ा सा आप लोग ये कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, चलिए तो मीटिंग आप हरी जी अगर आपकी हाँ ठीक है,
समाप्त करते हैं। ठीक है सर, बाय, अच्छा से रहिएगा।
Bye sir, okay thank you.